बिस्मिल्लाहिर रख्मान इर्वाहीम असलाम लेकों विवर्स वेल्कम टू मैं चैनल कुकिंज विद्माली का उमीद है कि आप सब हैरु आफ्यासे होंगे आपको हमेशा हुचर अरबाद रखे आमिन तो मामिन तो विवर्स बकड़ इस स्पेशल रेसिपी लेकर आपके बहुत इम्मतेदार थी बहुत डिलिशेट बहुत जल्दी बन जाने वाला आज हम प्लाव रडी करेंगे और वह है कीमा प्लाव बीफ कीमा प्लाव कैसे बनेगा इंशाला आप से दरूर शेयर करूंगी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दीजेगा और हाफ कप ऑईल कर्म हो चुका है इसके अंदर एक तीज़ कर देते हैं जीरा चंड टुक्रे हैं दार्चीने के दो तेज़ पात हैं दो अदर खरी लाइची है चार लॉंग है और साथी एक परी लाइची है इन सारे ही साबत मसालों को हम फ्राई करेंगे और तक्रीवन एक म सब्सक्राइब लिए तो यहां पर प्याद शामिल करने लगें लिए प्याद मैंने दे लिया है एक अदर मीजिम साइज का इसको हमने फ्राई करना है लाइट गॉल्दं करना आज जाने तक लाइए करेंगे बहुत जादद नहीं करेंगे किंगे इसके अंदर हम ने कीमा भरके लिठेन अगरलर काके लिए तो लिए ल Phillips ऐया पर मैंने दो-टी-स्पून चामिल कर दिया है लिए लिए लेज दर के साथ हमने कीमा को walk करणा है तक्रेबां दो-से-घ Divler के लिए ताके लिएывает का कलर भी चेंज हो जाए तो इसका गोल्डन ब्राउन आ जाए और कीमा भी अच्छे त्रीके से भून जाए तक्दिबन विज़र दो से त्री मिज़र चुके हैं मीडियम फ्रेम पे हमने सारे चीरों को फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं कि कलर सब कही चेंज हो गया है तो चली विवर्थ अब हम इसके स्केंदर कर देऊं दो अदर हटे मिंजर देति हैं और दो अदर होग आई कि इसके इनको बदीकर कर दिया है और दो और दो तो चलिए वज़ इन सारे पॉडर स्वाइस को भी हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं और भूनाई कर लेते हैं तक्रीबर एक से देजर मिनिट तक हम सारे ही फ्राइस को भून लेंगे इससे क्या होगा जात अच्छे सी हुष्भु औना शुरू हो्जा ना जाते मुनाई होगी तो इन श्युद्द ही अच्छा है तो बस बल बैंगा हो कमन है एक चुटा कप सके दोर पानी का शामिल कर ल चुका है प्याज और टमाटर हो चुके हैं इसको थोरा सा आप मैश कर सकते हैं स्पून के मदब से भी और भूनाई थोरी सी कर देंगे यहां पर थोरा सा तक्रीबन 2-3 वर के लिए हम और भूनेंगे इसे इंदर दही शामिल करके तो यहां पर तक्रीबन 3-4 टेबल स्पून कर देंगे दही शामिल करने के वक्त भी आपने फ्लेम को स्लो कर देना है ताकि यह जो हमारा दही फट लेंगे कोई बी क्रीमी चीज आप एड़ करें दें और फोरन से ही चमझ छिला दें इसे क्या होगा चैनल पर देंगा थोरा सा दनिया के पते शामिल कर दिए और उसके लेते हैं तक्रीबान आसे 10 मिनल के लिए ताके खीमा तरीके से गल जाए यहां पर यहां पर तक्रीबान दस मिनल कज़ चुगे हैं और हमने कीमा कि पका भी लिया है अब इसके ञाल चावल करेते हैं 16-30 फीर हैं इस वारा धा गेंदा पहले ही दोने के बाद भी गोव दिया चावल अच्छे त्रीके से सौख हो चुके हैं अब हम चावल शामिल करने के बाद चेक कर लेंगे कि जो कीमा की हनीवनी है इसके लिए पानी इतना ही काफी है यहां हमें और शामिल करने पड़ेगा और दूसरा हमने यहां पर नमक भी चेक करना है अगर नमक कम लगे तो नजर आ रहे से पानी के उपर ही इसलिए चोटा सा एक कप पानी का ओड़ शामिल कर दिया है अब चावल अच्छे त्रीके से मुकमल तोर पर इस पानी के अंदर ढूप चुके हैं तो बस इसको हमने पका लेना है तीन से चार्वनिट में ही इसका पानी इंचाला से हुश् इसके अंदर रहने देंगे तो यह लिच्छी वर्थ पानी तक्रीबन राय हो चुका है अब हम इसके अंदर एक अदर लेमू चिरख देते हैं लेमू का रासाले से क्या होगा कि चावल बिल्कुल भी हराब नहीं होंगे ना ही तूटेंगे ना ही बैठेंगे एक अदर धर लगाने के बाद हम देखेंगे कि हमारे मदेदार से चावल कैसे राड़ी हुए हैं तो यहां पर विवर्थ तक्रीपन बेस्पनर खुदर चुके हैं दम अच्छे तरीके से आ चुका है एक देधारोला चमच आपने लेना है और साइट से चमच को हिलाना है और यह देखे विवर्थ कितने कमार के खिले-खिले से मदेदार से चावल जाड़ी हैं अच्छे तरीके से पक बीचुके हैं और खिले-खिले से भी बने हैं बिलकुल भी नहीं बैठे हैं तो विवर्थ अगर आप इन सारे यह प्रिक्स को फॉलो करते हैं चावल बनाएंगे तो आपके किसी भी राइता के साथ तुमाटर की चटनी के साथ सैलट के साथ और हो बिंजवाई कीजिए आपको मेरी रेसीपी पसंद आई होगी इस रेसीपी को ट्राइ करने के बाद आपने फीडबेक भी देना है कि जो आपने कीमा पुलाब बनाया वो कैसा बना इस स्पेशल इसके साथ और थोड़े से तनिये के पते स्पेट कर देते हैं इसके साथ ही विवर्थ इजाज़त चाहती हूं फिर हादी रूंगी एक नई रेसीपी के साथ अपना बहुत साहया रिखेगा और मुझे भी दौा में याद रिखेगा अल्लाहाफेज